हेलो बच्चों, वेरी गुड मॉर्निंग। तो हमारा जो चैप्टर चल रहा था उस चैप्टर का नाम क्या है? अभी जो हमारा चैप्टर चल रहा है नाम है समाकलन के अनुप्रयोग। ये हमारा चैप्टर चल रहा है जिसका नाम है समाकलन के अनुप्रयोग। और कल मैंने समाकलन के अनुप्रयोग में बताया था कि अगर आपको किसी वक्र का क्षेत्रफल अगर आपको एक्स अक्ष के साथ चाहिए है तो क्या करेंगे आप, यहाँ पे dx रखेंगे, यहाँ पे x की लिमिट a से लेके b, a से लेके b, ओके, और और आप यहाँ पे फंक्शन रख देंगे। तो फंक्शन क्या होता है, fx, फलन का मान यहाँ पे रख देंगे fx, ठीक है। Fx को हम क्या बोलते हैं, y। तो a से लेकर के b y dx, ये x अक्ष के साथ घिरा हुआ क्षेत्रफल था, ये हमने आपको कल बताया। आज हम उदाहरण नंबर चार ले रहे हैं। आज का टॉपिक है हमारा एग्जाम्पल नंबर फोर आपकी एनसीईआरटी किताब का। नई किताब में ये पेज नंबर 308 पे है। सवाल दिया गया है x इक्वल टू जीरो, तो x की वैल्यू जो स्टार्टिंग है कहाँ से है, जीरो से लेके x इक्वल टू जीरो तथा x equal to two pi के मध्य वक्र के मध्य वक्र y equal to cos x का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। चलिए, ये आपको क्षेत्रफल निकालना है। तो x का मान कहाँ से प्रारंभ हो रहा है, जीरो से कहाँ तक जा रहा है, टू पाई तक। तो जीरो से टू पाई तक के बीच का आपको क्षेत्रफल निकालना है, किस ग्राफ का, cos x का, y equal to cos x का। तो सबसे पहले आपको y equal to cos x का डायग्राम बनाना आना चाहिए। तो देखिए cos x जो होता है, cos जीरो का मान कितना होता है, एक। तो cos का मान जीरो, cos जीरो पे एक होता है, यहाँ से शुरू होता है, फिर ये यहाँ गिरता है कितने पे, पाई बाई टू यानी कि 90 डिग्री, फिर यहाँ पे चला जाता है बेटा कितने पे, zero again, three pi by two, और इसके बाद ये हो गया कितना, टू पाई, यानी कि 360 डिग्री पे कॉस का मान कितना होता है, वन होता है, है ना। तो ये आपको ग्राफ तो आना चाहिए पहली चीज। अब आपको निकालना है इस वक्र से घिरे हुए क्षेत्र का क्षेत्रफल, मतलब आपको ये क्षेत्र चाहिए है, ठीक है। तो देखिए आप इसको कैसे कर सकते हैं, इसको आप किस तरीके से इसका क्षेत्रफल निकालेंगे। तो यहाँ पे आप इसका कुछ नाम दे दें, ओ है नाम इसका, ओ ए, यहाँ तक का बी दे दें, फिर यहाँ तक का सी दे दें, यहाँ पे डी दे दें, और फिर यहाँ पे ई दे दें, और इस पॉइंट का नाम आप एम दे दें। आपने इतने बिंदु ले लिए हैं, है ना। तो आप लिखेंगे वक्र का अभीष्ट क्षेत्रफल, मतलब जो आपके काम का क्षेत्रफल है, वक्र का अभीष्ट क्षेत्रफल। तो अलग-अलग क्षेत्र हैं आपके पास में। पहला क्षेत्र क्या है? क्षेत्र ओ ए बी ओ, मतलब ओ से ए गए, ए से बी आए और बी से वापस क्या चले गए? ओ चले गए और ए चले गए, मतलब ये एक बंद वक्र हो गया। वक्र ओ ए, क्षेत्रफल ओ ए बी ओ प्लस क्षेत्रफल किसका बेटा? बी सी डी और वापस बी, तो बंद हो गया B C D B plus किसका क्षेत्रफल? डी ई एम डी, क्षेत्रफल डी ई एम डी। तो ये आपके पास तीन अलग-अलग क्षेत्र हैं, इन तीनों क्षेत्रों का आपको क्षेत्रफल निकालना है समाकलन विधि से। अब आइए तो हम समाकलन विधि लगाते हैं। यहाँ पे कैसे लगेगी समाकलन विधि, देखिए समाकलन जो पहला क्षेत्र है बेटा उसमें कहाँ से कहाँ लिमिट जा रही है? जीरो से लेके पाई बाई टू। और जो फलन है आपके पास में, जो y है, जो फलन दिया गया है वो क्या है? Y बराबर cos x। तो y बराबर कितना हो जाएगा? Cos x का क्षेत्रफल dx। बोलिए क्लियर कि नॉट क्लियर? अब देखिए, अब जो दूसरा अंतराल है उसमें आपका जो फलन है वो नीचे जा रहा है, मतलब क्षेत्रफल आपका क्या आएगा? ऋणात्मक आएगा। क्या आएगा क्षेत्रफल? तो ऋणात्मक की दुर्घटना से बचने के लिए आप यहाँ पे मॉड लगा दीजिए। क्या लगा दीजिए? मॉड। अब आपका जो मॉड लगेगा वो ऋणात्मक को भी आपको धन में बना के दे देगा। किसमें बना के दे देगा? धन में, यानी प्लस में आपको कन्वर्ट करके दे देगा। फिर से करिए, तो किसका समाकलन करना है? इस वक्र का। वक्र का नाम क्या है? Cos x। Limit pi by two से लेके कहाँ तक? थ्री पाई बाई टू, यानी कि 270 डिग्री, और यहाँ पे dx। और फिर इसके बाद में अगेन cos x का समाकलन कहाँ से कहाँ तक? D से लेके e तक। तो d कितना है? थ्री पाई बाई टू और ये two pi, three pi by two से लेके कितना? टू पाई। चलिए अब समाकलन इसका कर देते हैं। तो आपको सबको पता होना चाहिए cos x का समाकलन क्या होता है? sin x। और ये तो निश्चित समाकलन है, तो लिमिट लगा दीजिए जीरो से लेके pi by two plus again बेटा cos x का समाकलन sin x और लिमिट पाई बाई टू से लेके <clears throat> three pi by two, mod लगाना ना भूलें, प्लस cos x का sin x और limit three pi by two से लेके टू पाई। आप चाहें तो सब में मॉड लगा दें क्योंकि सभी पॉजिटिव आने चाहिए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, और ना भी लगाएँ तो ठीक है। चलिए अब लिमिट पुट करिए, साइन पाई बाई टू यानी कि 90 डिग्री, तो sine pi by two minus sine zero ये हो गया पहला पार्ट आपका। दूसरा पार्ट मॉड लगा करके sine three pi by two यानी कि 270 degree minus sine pi by two यानी कि 90 degree plus sine two pi और minus sine three pi by two. अब अगर आपको त्रिकोणमिति के वैल्यू नहीं आते हैं क्लास एलेवेंथ के तो आप फंसने वाले हैं, तो आपको वैल्यू आनी चाहिए। तो देखिए क्या हो जाएगा अपने पास में, साइन पाई बाई टू होता है वन, साइन ज़ीरो होता है ज़ीरो, फिर मॉड लगा के sine three pi by two यानी 270 डिग्री। तो साइन का ग्राफ देखिए, जीरो, नाइन्टी पे वन, वन एट्टी पे जीरो और 270 पे माइनस वन। ये देखिए, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा थ्री पाई बाई टू मतलब माइनस वन और sine pi by two minus करके साइन पाई बाई टू, तो माइनस ये लगाया और sine pi by two ninety degree कितना होता है वन होता है, प्लस साइन टू पाई कितना होता है जीरो, साइन की वैल्यू टू पाई पे जीरो होती है और माइनस करके sine three pi by two minus one. चलिए वैल्यू पुट कर दीजिए, पहली वैल्यू वन है, अगली value minus one minus one minus two, but mod लगा है तो कितना आएगा टू आएगा, और अगला माइनस वन का माइनस वन वन आ जाएगा। तो आंसर दो और एक तीन एक चार, आंसर क्या हुआ चार स्क्वायर यूनिट। यह हिंदी में लिख सकते हैं आप चार वर्ग इकाई। तो ये आपका उत्तर बन गया, इसका सही उत्तर है चार वर्ग इकाई और ये आ भी रहा है।